सभी किसान साथियों को नमस्कार। फ़िलहाल दिसंबर है, मैं आपको दिखाता हूँ हमारे गेंदे, मटर और आलू की फ़िलहाल की ग्रोथ और कंडीशन क्या है। ये जाफरी गेंदा है, ये आज लगभग 40 से 50 दिन के बीच के हो गए हैं। इसकी ग्रोथ देखो, ये ग्रोथ है, ये फुटाव देखो इसका। सभी की अच्छी ग्रोथ है, अच्छा फुटाव है। अभी 10 दिन के अंदर इसमें अच्छे से फ्लोरिंग आनी स्टार्ट हो जाएगी। ये देखो, इसका फुटाव दिखाता हूँ अभी आपको। ये देखिए, एक एक पौधे के अंदर। ये इस तरफ मटर है, बिल्कुल गेंदे के साथ में ही। मटर की बिजाई हमने 25 अक्टूबर को की थी। फिलहाल ये कंडीशन है मटर की। फलियां आने लग गई, फ्लोरिंग तो काफ़ी दिन हो गए आते हुए। ये देखिए, अभी शायद 10-15 दिन में मटर बिल्कुल पक्के तैयार होने लग जाएगा, खाने के लायक, सब्जी के लायक। ये लगभग तीन कनाल से चार कनाल के बीच में है मटर। और उस तरफ आलू है, अभी आपको आलू भी दिखाता हूँ। ये आलू है, बेड के ऊपर आलू की बिजाई की थी, ये भी 25 अक्टूबर को ही की थी इसकी भी बिजाई। फिलहाल ये कंडीशन है आलू की। आलू हमने अब की बार फर्स्ट टाइम लगाए हैं, आज से पहले आलू का कोई एक्सपीरियंस नहीं है लगाने का। मटर की ग्रोथ और कंडीशन अच्छी है। अभी उस तरफ हाइब्रिड गेंदा है, वो भी आपको दिखाता हूँ। ये इंडस का टेनिस बॉल रेड या ऑरेंज कह सकते हैं इसको, ये वो वैरायटी है। फ्लोरिंग आ रही है इनके ऊपर। सर्दी की वजह से ग्रोथ रेट थोड़ा कम है। और इस तरफ ये इंडस का टेनिस बॉल ऑरेंज है, इस पे भी फ्लोरिंग आ रही है। हफ्ते से दस दिन हो गए इनके ऊपर फ्लोरिंग आती। जिनकी ग्रोथ अच्छी है प्लांट्स की, उन पे तो अच्छी खासी फ्लोरिंग है। ये देखिए आप कितनी बढ़िया फ्लोरिंग है इनके ऊपर। गेंदे का फूल भी अच्छा बनेगा। ये देखिए गेंदे के फूल की शेप। लेकिन सर्दी के अंदर जाफरी गेंदा सबसे अच्छा सक्सेसफुल है। जाफरी की कंडीशन, ग्रोथ अच्छी है और फ्लोरिंग भी काफ़ी अच्छी आने वाली है। अभी इसकी फ्लोरिंग आ जाएगी तब आपको दिखाएंगे। सभी किसान साथियों को धन्यवाद। ये हमने एक प्रकार से समझो मिक्स्ड खेती कर रखी है। इसके अंदर तीन वैरायटी गेंदे की हैं, उस तरफ मटर हैं और फिर आलू हैं। लगभग ये डेढ़ एकड़ के आसपास एरिया है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।